Hello, hi, very good morning. कुछ लोगों को ये लगता है कि म्यूचुअल फंड भी कोई ना कोई स्कीम है जो आज पैसे आपसे बना लेगी और लेके कुछ दिनों के बाद फ़रार हो जाएगी। तो मैं आपको बता दूँ, जैसे हमारा बैंक आरबीआई के द्वारा रेगुलेट होता है, वैसे ही म्यूचुअल फंड एक रेगुलेटर है, सेबी उसके द्वारा रेगुलेटेड होता है। मतलब आपका पैसा जो है हंड्रेड परसेंट सेफ है। अब आते हैं मुद्दे पे। जैसे क्या है कि सपोज आपका मंथली इनकम है let suppose fifty thousand, तो आज के टाइम में पैसा आप अर्न करना तो ज़रूरी है ही, लेकिन सबसे ज़रूरी है कि आप कितना सेव करते हैं पर मंथ, और उससे भी ज़्यादा ज़रूरी है कि आप उसको कितना ईमानदारी से स्मार्टली invest कर रहे हैं for your specific financial goal. मैंने आपको बताया था कि डायरेक्ट और रेगुलर में क्या डिफरेंस है। तो वैसे ही क्या होता है, देखिए जो इंडिया की जो इकोनॉमी है वो टोटली डिपेंड होती है कंपनियों पे। और एक बात को मानिए, एक होती है लार्ज कैप कंपनी, जो बड़ी-बड़ी कंपनियां हैं। तो अगर आपको ज़्यादा नॉलेज नहीं है तो आज के बाद से आप मान सकते हैं लार्ज कैप का मतलब होता है सेंसेक्स। तो कल आप न्यूज़ सुनते भी होंगे या पेपर पढ़ते होंगे या कहीं ना कहीं से न्यूज़ फीड वगैरह से आपके सेलफोन पे न्यूज़ आता होगा। तो आप एक चीज़ गौर कर रखा होगा आपने कि अगर सेंसेक्स अगर ड्रॉप करता है ट्वेंटी परसेंट से, तो जो मिड कंपनियां हैं वो ड्रॉप करती है फोर्टी और थर्टी परसेंट से। तो लोग बोलते हैं कि म्यूचुअल फंड भी क्या है, थोड़ा सा रिस्की है। तो मैं बोलता हूँ देखो, जब सेंसेक्स टूटता है हंड्रेड से आया मान लो एटी, तो मिड कंप मिड कंपनियां वाली जो टूटेंगी वो हंड्रेड से आएंगी सिक्सटी या फोर्टी। तो हमें क्या कर लेना है कि इस टाइम में सपोज आपने invest कर रखा है, तो मैं जो लगाता हूँ अपना दिमाग कि जब सेंसेक्स टूटता है तो मैं इसका वेट करता हूँ, मैं पैनिक नहीं होता हूँ, मैं अपना फंड को स्विच कर देता हूँ। पहले मैंने लगाया था लार्ज कैप में, कंपनी ने डाउन हुआ, मैंने उसको स्विच करके स्मॉल कैप और मिड कैप में लगा दिया। मतलब उस केस में हमें जो अमाउंट, हमें जो क्वांटिटी मिले शेयर के, वो डिस्काउंटेड price पे मिले। मतलब पहले जिन शेयर का एक शेयर का रेट अगर हंड्रेड रुपीज़ था, मैंने उसको बाई किया फोर्टी में, और उसके बाद से मैं एक साल छः महीना दस महीने वेट कर लेता हूँ, वो जो है उसका price जो है दो तीन सौ चला जाता है, फिर से फिर मैं उसको सेल कर देता हूँ। तो ऐसे ही आप स्मार्टली पैसे को क्या कर सकते हैं, invest कर सकते हैं। Thank you so much.